स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास पाँच में आज हम लोग पढ़ेंगे चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होता है, चुंबकीय प्रवृत्ति की परिभाषा कैसे बनाया जाएगा और क्यूरी का नियम क्या है, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। आप सभी विद्यार्थी एक एक लाइन अच्छे से समझिएगा, जहां आपको समझ में नहीं आएगा वहां तुरंत आप सभी विद्यार्थी कमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हेडिंग को नोट कर लीजिए, चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होता है और चुंबकीय प्रवृत्ति के कितना जो है परिभाषा है आपको बताया जाएगा। सभी परिभाषा को आप सभी विद्यार्थी अच्छे से सुनिएगा और अच्छे से समझिएगा। तो यहाँ पहले नोट करने के बाद से ध्यान दीजिए, कोई पदार्थ चुंबकन क्षेत्र में जितनी सरलता से चुंबकित हो उसकी चुंबकीय प्रवृत्ति कहलाती है। मतलब कोई अगर पदार्थ है चुंबकीय चुंबकन क्षेत्र में जब ले जाते हैं तो जितनी सरलता से क्या हो जाए चुंबकित हो जाते हैं उसकी क्या कहलाती हैं, चुंबकीय प्रवृत्ति कहलाती हैं। इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, तो इसे काई यम से प्रदर्शित करते हैं। यह जो बना है यक्स के जैसा है, इसको काई कहा जाता है। काई यम से क्या होता है, प्रदर्शित करते हैं। और यहाँ पर एक सूत्र होता है कि जो चुंबकन तीव्रता होता है, चुंबकीय तीव्रता, आई का नाम क्या है, चुंबकन तीव्रता है, और एच का नाम क्या है, चुंबकीय तीव्रता है, और इस चिन्ह का नाम है अनुक्रमानुपाती है। तो मतलब चुंबकन तीव्रता चुंबकीय तीव्रता के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। याद रखिएगा, क्या कहेंगे, चुंबकन तीव्रता चुंबकीय तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होता है। जब इस अनुक्रमानुपाती को हटा देंगे तो यहाँ क्या आ गया, काई यम आ गया। मतलब यक्स के आकार का है, उसका नाम क्या है, काई यम। तो यहाँ लिखेंगे काई यम क्या है, एक नियतांक है, उसका नाम क्या है, चुंबकीय प्रवृत्ति है। तो यहाँ जब इस चिन्ह को हटाए हैं तो क्या लिखे हैं, काई यम, और काई यम का नाम जान गए होंगे, चुंबकीय प्रवृत्ति है। अगर काई यम का सूत्र बनाते हैं तो एच कहाँ जाएगा, किसके नीचे, आई के नीचे चला जाएगा। तो आई बराबर क्या हो जाएगा, आई बटा क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। मतलब काई यम बराबर हो गया चुंबकन तीव्रता बटा चुंबकीय तीव्रता। अब चाहे तो यहाँ से भी एक परिभाषा बना सकते हैं कि चुंबकन तीव्रता और चुंबकीय तीव्रता के अनुपात को चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। तो एक परिभाषा यहाँ से भी आपका जो है इसका बन सकता है चुंबकीय प्रवृत्ति का। तो कैसे परिभाषा बनाएंगे, तो यहाँ नीचे चाहे तो लिख सकते हैं कि चुंबकन तीव्रता और क्या है, चुंबकीय तीव्रता के अनुपात को चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। तो इसे अपने कॉपी में ज़रूर नोट कर लीजिए। तो अब इसे जो है परिभाषा को नीचे एक और परिभाषा जो है इसको नीचे नोट कर लेंगे। तो अब यहाँ पे परिभाषा लिख लेंगे, चुंबकन तीव्रता, चुंबकन तीव्रता, चुंबकन तीव्रता तथा चुंबकीय तीव्रता तथा चुंबकीय तीव्रता के अनुपात को, चुंबकीय तीव्रता के अनुपात को, के अनुपात को क्या कहेंगे? अनुपात को चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं, चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। तो इसका दूसरा परिभाषा भी लिख लीजिए, कितना आसान है। क्या कहेंगे? चुंबकन तीव्रता और चुंबकीय तीव्रता के अनुपात को चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। कितना आसान परिभाषा है। तो समझ में आ गया होगा कि चुंबकन तीव्रता तथा चुंबकीय तीव्रता के अनुपात को क्या कहेंगे, जो है चुंबकीय प्रवृत्ति। और इसे किससे प्रदर्शित करेंगे? तो काई यम से प्रदर्शित करते हैं। तो अब जो हम लोग पढ़ेंगे क्यूरी का नियम, क्यूरी का क्या नियम है, तो अब यहाँ हेडिंग नोट कर लेंगे, क्यूरी का नियम। बहुत आईएमपी है क्यूरी का नियम, कई साल के परीक्षा में पूछा जा चुका है कि क्यूरी का नियम क्या है। तो क्यूरी का नियम जो है आपको याद नहीं करना है, इस नियम को बनाना सीखना है कि क्यूरी का जो है नियम क्या है। तो यहाँ पे जो है एक सूत्र बनाए थे क्यूरी ने, क्या सूत्र है? काई यम, यहाँ लिख सकते हैं काई यम व्युत्क्रमानुपाती एक बटा जो है टी है। मतलब इसका नाम है चुंबकीय प्रवृत्ति और इसका नाम क्या है? परम ताप, और इसका नाम हो जाएगा व्युत्क्रमानुपाती। जब यहाँ बट्टे में रहेगा तो इसका नाम व्युत्क्रमानुपाती होता है, जब बट्टे में नहीं रहता है तो इसको क्या कहते हैं? अनुक्रमानुपाती कहते हैं। लेकिन यहाँ टी जो है बट्टे में है, इसलिए इसका नाम क्या है? व्युत्क्रमानुपाती है। तो क्यूरी का नियम जो है इसी में छिपा हुआ है। कैसे बोलेंगे? तो कहेंगे चुंबकीय प्रवृत्ति परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है। कितना आसान नियम है। क्या कहेंगे कि जो है चुंबकीय प्रवृत्ति इसका नाम है, तो चुंबकीय प्रवृत्ति परम ताप के क्या होता है? व्युत्क्रमानुपाती होता है, क्यूरी का नियम कहलाता है। तो इसको जो है क्यूरी का नियम जब बोलेंगे तो यह सूत्र को आप लोग पहले याद कर लेंगे कि क्यूरी का नियम कैसे इस बोला जाएगा। तो पहले सूत्र को क्या करेंगे, याद करने के बाद से अब यहाँ पे लिखेंगे इस नियम के अनुसार। क्या लिखेंगे? इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार, मतलब क्यूरी के नियम के अनुसार क्या है, अब यहाँ पे आगे नोट करेंगे। तो इस नियम के अनुसार क्या होगा, तो लिखेंगे अनचुंबकीय पदार्थ। क्या लिखेंगे? अनचुंबकीय पदार्थ में, तो यहाँ लिख लेंगे अनुचुंबकीय पदार्थ में, अनचुंबकीय पदार्थ में अनुचुंबकीय पदार्थ में चुंबकीय प्रवृत्ति, अनुचुंबकीय पदार्थ में चुंबकीय प्रवृत्ति, चुंबकीय क्या हो जाएगा, प्रवृत्ति, चुंबकीय प्रवृत्ति उसके परम ताप, उसके परम ताप के क्या होते हैं, व्युत्क्रमानुपाती, परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, होता है। तो समझ में आ रहा होगा क्यूरी का जो नियम क्या है, तो अनुचुंबकीय पदार्थ में चुंबकीय प्रवृत्ति उसके परम ताप के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, क्यूरी का नियम कहलाता है, क्यूरी का नियम कहलाता है या नियम कहते हैं, क्यूरी का नियम कहते हैं। कितना आसान परिभाषा है और कैसे बनाया गया है, इसी सूत्र से जो है बनाया गया है कि चुंबकीय प्रवृत्ति उसके परम ताप के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब यहाँ आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे सूत्र जो लिखेंगे क्या है, काई एम व्युत्क्रमानुपाती क्या था, एक बटा जो है टी है। अब ये जो है चिन्ह को जब हटाएंगे, ध्यान दीजिएगा, अब ये चिन्ह को जब हटा देंगे तो क्या बनेगा, काई यम जो हो जाएगा, काई यम जो यक्स के आकार का है, थोड़ा सा यहाँ पे जो है टेढ़ा है, काई यम बराबर हो जाएगा सी बटा टी हो जाएगा। मतलब इस चिन्ह को हटाएं तो एक नियतांक आ गया सी, तो लिखेंगे जहां सी एक क्या है, नियतांक है, लिखेंगे जहां, जहां सी एक क्या है, नियतांक है, जो क्यूरी नियतांक है, जहां सी एक कौन सी है, नियतांक है, है जो क्या नाम है, क्यूरी नियतांक है, तो यहाँ लिख लेंगे क्यूरी नियतांक है, नियतांक है। कितना आसान है, जहाँ सी क्या है, एक नियतांक है जो क्यूरी नियतांक है। अब यहाँ पे जो है काई यम का सूत्र आप सभी विद्यार्थी पढ़ चुके होंगे। काई यम का सूत्र क्या होता है, जो काई यम का जो आज ही सूत्र बताया गया है, काई यम का सूत्र अभी क्या पढ़े हैं, आई बटा क्या था, एच था, मतलब चुंबकन क्या है, तीव्रता, और यह क्या है, चुंबकीय जो है तीव्रता के अनुपात को चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। तो मतलब अब यहाँ पे जो है काई यम को हटा देंगे और काई यम के जगह पे क्या लिखेंगे, काई यम के जगह पे लिखेंगे आई बटा क्या लिखेंगे, एच। अब इसको हटा देंगे तो यहाँ लिख लेंगे क्या हो जाएगा, आई बटा क्या हो जाएगा, आई बटा जो है एच हो जाएगा। ये किसके जगह पे लिखे हैं, काई यम के जगह पर, बराबर क्या है, सी बटा जो है, सी बटा जो है टी है। अब इसमें जो गुणा कर लेंगे, यहाँ पे जो है एच से इसमें गुणा हो जाएगा, तो एच से जब गुणा होगा तो क्या बनेगा यहाँ पर, आई बराबर हो जाएगा, आई के ऊपर वेक्टर है, आई बराबर क्या हो जाएगा, सी एच के ऊपर जो है वेक्टर है बटा क्या है, टी है। तो आई बराबर क्या आ गया, आई बराबर सी एच के ऊपर वेक्टर बटा क्या हो गया, टी हो गया। अगर यहाँ से अगर सी को हटा दें तो सी जब हटेगा तो क्या बन जाएगा, सी हटेगा तो एक चिन्ह बन जाएगा। यह क्या है जो है अनुक्रमानुपाती, किसके लिए, एच के लिए अनुक्रमानुपाती हो जाएगा और टी के लिए क्या हो जाएगा, व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। तो अब यहाँ पर एक नियम बन गया, क्या बना कि चुंबकन तीव्रता जो होता है वह चुंबकीय तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होता है और परम ताप के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसे ही क्या कहेंगे, क्यूरी का भी नियम कहते हैं। तो आगे यहाँ लिख सकते हैं कि यहाँ पे लिखेंगे चुंबकन तीव्रता, यहाँ लिख लेंगे चुंबकन, चुंबकन तीव्रता, चुंबकन तीव्रता जो है किसके हैं, चुंबकीय तीव्रता के, चुंबकन तीव्रता चुंबकीय तीव्रता के क्या है, अनुक्रमानुपाती है। चुंबकीय तीव्रता के अनुक्रमानुपाती, चुंबकीय तीव्रता के अनुक्रमानुपाती, अनुक्रमानुपाती तथा अनुक्रमानुपाती तथा तथा परम ताप के क्या लिखेंगे, परम ताप के क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती तथा तथा परम ताप, परम ताप के क्या होता है, परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती होता है, होता है। कितना आसान है। तो जो चुंबकन तीव्रता होता है वह चुंबकीय तीव्रता के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है और परम ताप का क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। यही लिख देंगे, यही क्यूरी का नियम है। किसका नियम है, यही क्यूरी का नियम है, क्यूरी का नियम है, नियम है। तो समझ में आ गया होगा कि क्यूरी का नियम क्या है। तो आज का जो है वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। यदि चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो आज का पढ़ाई जो रहेगा इतना ही रहेगा। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।